हमारे frequent content का, इसके बाद आपने जो भी अपनी assets बना दी हैं, चाहे आपका YouTube का channel है, website है, Instagram का page है, Facebook page है, अब आपको उसमें regular और frequent content डालना ही डालना है, ये नहीं है कि आप महीने में एक बार डाल रहे हैं, या फिर डाल ही नहीं रहे हैं, या इतना डाल दे रहे हैं, और उसके उस समय या तो हम लोग खुद कर रहे होते हैं, या किसी को हमने hire किया होता है, तो यहाँ पे आपको frequent content डालना है, एक frequency बना लीजिए, कि मुझे week में 2 post डालनी है, week में 6 post डालनी है, या मुझे महीने में 8 post डालनी है, तो इस प्रकार से आपको एक frequency बना के रखनी हैं, और आपको अलग अलग प्रकार के content डालने हैं, सिर्फ ऐसा ना हो कि आप उनको सिर्फ खाने की photo ही दिखाते जा रहे हैं, तो यह भी content creation का part